हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel vs mission study पर। मैं विनय शर्मा आप लोग का स्वागत करता हूं। आज दोस्तों इंग्लिश का टॉपिक लेकर आए हैं जो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस से संबंधित है। इससे पहले हम तीन अन्य टेंस पढ़ा चुके हैं जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक पर मिल जाएगा। अब देखिए दोस्तों इसका पहचान, पहले प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को हिंदी में कहते हैं पूर्ण अपूर्ण वर्तमान काल, यानी इस टेंस में पूरा काम हो चुका है और जारी भी है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देखते हैं पहचान इसका है। जिन वाक्यों के अंत में से रहा है, जैसे से प्रत्येक अंत में से आएगा, से रही है या से रहे हैं आदि शब्द आते हैं ऐसे, तो इन टेंसों को हम प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस कहते हैं। अब देखिए दोस्तों अफर्मेटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस को स्वीकारात्मक वाक्य या सकारात्मक वाक्य या साधारणात्मक वाक्य कहते हैं। अफर्मेटिव सेंटेंस वह होता है जिन वाक्यों में किसी बात को स्वीकार किया जाता है अथवा स्वीकार किए जाने का निश्चित भाव प्रकट होता है, यानी स्वीकार किए जाने का निश्चित भाव प्रकट होता है, उन्हें हम क्या कहते हैं? अफर्मेटिव सेंटेंस कहते हैं। अब देखिए दोस्तों इसका रूल है subject plus has been, have been, V one plus I N G plus object. यानी यदि कर्ता एक वचन रहेगा अथवा किसी नाम के साथ यदि एक वचन है तो उसका सहायक क्रिया हैज बीन होगा तथा मुख्य क्रिया के अंत में I N G को हम लोग जोड़ देंगे। यदि कर्ता बहुवचन रहेगा तो उसका सहायक क्रिया have been का प्रयोग करेंगे तथा मुख्य क्रिया के अंत में I N G को जोड़ देंगे और बाकी ऑब्जेक्ट कर देंगे। यानी सब्जेक्ट प्लस हैज बीन या have been, यानी सिंगुलर नंबर प्लूरल नंबर के अनुसार, उसके बाद V one plus I N G plus object. अब देखिए दोस्तों एग्जाम्पल इसका, वह दो बजे से पढ़ रहा है, यानी से, यानी दो बजे से, यानी से आ गया। अब देखिए दोस्तों यानी इस मन से है तो सिंस और फार का यूज करेंगे। सिंस का यूज कहाँ करते हैं और फार का। सिंस का प्रयोग वहां पर करते हैं दोस्तों जहां पर पहरों का नाम हो। पहर मतलब सुबह, शाम, दोपहर और रात, ऐसा यदि पहर का नाम होता है वहां पर सिंस का प्रयोग करते हैं। तथा दिनों का नाम हो, सोमवार, बुधवार, बृहस्पतिवार आदि जैसे दिनों का नाम हो वहां पर भी हम इसका सिंस का प्रयोग करते हैं। तथा महीनों का नाम हो, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल आदि महीना है तो उस समय सिंस का प्रयोग करते हैं। और बजे हो तो वहां पर भी सिंस का प्रयोग करेंगे, यानी स्थान निर्धारित होना चाहिए दोस्तों, तो वहां पर सिंस का प्रयोग करेंगे। उसके बाद फार का प्रयोग कहाँ करते हैं?
जहां पर घंटा हो और समय अनिश्चित हो वहां पर हम दोस्तों लोग फार का प्रयोग करेंगे। अब देखिए वह दो बजे से पढ़ रहा है, यानी बजे आ गया दोस्तों, तो यहाँ पर सिंस का प्रयोग होगा। तो he has been reading since two o'clock, यानी सब्जेक्ट ऑक्सिलरी वर्ब यानी सहायक क्रिया, वर्ब में I N G, since two o'clock. उसके बाद बहुवचन में देख लीजिए, वे दो घंटे से गोरखपुर जा रहे हैं, तो they have been going to G K P, G K P में यानी गोरखपुर, टू आवर्स। अब देखिए दोस्तों negative sentence present perfect continuous tense का, इसका रूल यह है दोस्तों, subject plus has not been, यानी हैज और बीन के बीच में नॉट या have not been plus V one यानी क्रिया की पहली अवस्था, उसके बाद प्लस I N G object, यानी एक वचन रहेगा तो हैज not been का प्रयोग करेंगे। कब? जब वाक्यों के बीच में नहीं शब्द आएगा तब। और भी कौन सा टेंस हो? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो। बहुवचन आएगा तो हैव not been का प्रयोग करेंगे और बाकी सब वही करना है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। मोहन सोमवार से विद्यालय नहीं जा रहा है। अब यहाँ देखिए दिनों का नाम दिया है दोस्तों, तो यहाँ पर सिंस का प्रयोग होगा। यदि दिनों का नाम नहीं देता, मोहन दिनों से विद्यालय जा रहा है, एक दिनों से विद्यालय, तो यहाँ पर फार का प्रयोग होता, परंतु यहाँ दिनों का नाम दिया तो सिंस का प्रयोग हो गया। तो Mohan has not been subject के अनुसार going to school since Monday. अब देखिए दोस्तों दूसरा बहुवचन के लिए, हम दो घंटे से किताब नहीं पढ़ रहे हैं, तो we have not been reading the book. अब घंटा है, यदि बजे रहता तो सिंस लगता और घंटा है तो फार लगेगा, फॉर टू आवर्स। अब देखिए दोस्तों दूसरा, अब देखिए दोस्तों इंट्रोगेटिव सेंटेंस यानी प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य जिसे उसे कहते हैं जिस वाक्यों में प्रश्न पूछे जाने का बोध होता है उसे हम प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। तो यहाँ देखिए इसका रूल यह है, हैज या है पहले लगेगा सब्जेक्ट के अनुसार, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद बीन, सब्जेक्ट के बाद तुरंत बीन का प्रयोग कर देंगे, उसके बाद V one plus I N G plus object, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क जरूर रहेगा, प्रश्न सूचक चिन्ह जरूर रहेगा। यानी एक वचन तो हैज, उसके बाद बहुवचन रहेगा तो हैव का प्रयोग करेंगे। अब देखिए दोस्तों इसका एग्जाम्पल, परंतु हाँ वाक्यों के बीच में सबसे पहले क्या उठना चाहिए तब। अब देखिए, क्या तुम सुबह से टहलने जा रहे हो, तो have you been walking, walking माने टहलना, सिंस मॉर्निंग यानी क्या तुम सुबह से टहलने जा रहे हो।
अब यहाँ देखिए टहलना भी हो जाएगा, टहलना जाना भी हो जाएगा, परंतु यहाँ पर यानी डबल वर्ब लगेगा तो टू भी लगाना पड़ जाएगा, इसलिए शॉर्टकट वॉकिंग लिखा गया है। अब देखिए दूसरा, क्या वह दो दिन दिनों से घर जा रहा है, तो एक वचन है तो हैज, और यहाँ बहुवचन तो होता है हैव, तो has he been going to house for two days. अब यहाँ देखिए सुबह है तो सिंस का प्रयोग कर दिया गया है और यहाँ पर दिनों है, अनिश्चित है, तो यहाँ पर फार का प्रयोग कर दिया गया है। अब देखिए दोस्तों, यदि प्रश्नवाचक वाक्यों के बीच में कब, क्यों, कैसे, कहाँ, क्या, किसका ऐसा शब्दों का वर्णन होता है तो सबसे पहले इसका रूल यह है, क्वेश्चन वर्ड प्लस हैज या है प्लस सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद तुरंत बीन, उसके बाद we one यानी क्रिया की पहली अवस्था, उसके बाद I N G plus object, उसके बाद क्वेश्चन वर्ड यानी क्वेश्चन मार्क। अब देखिए दोस्तों एग्जाम्पल इसका, सिपाही चोर को सुबह से कब पकड़ रहा है, तो यानी क्वेश्चन वर्ड when है, तो when has police been arresting thief since morning. उसके बाद दूसरा है, बच्चे क्या दो बजे से फुटबॉल खेल रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, देखिए बीच में क्या आ रहा है, तो वाट, और बच्चे तो प्लूरल नंबर है, तो what have children been playing football two o'clock, यानी टू ओ क्लाक तो लगेगा, परंतु यहाँ पर क्या लग जाएगा, सिंस लगेगा, सिंस टू ओ क्लाक। अब देखिए दोस्तों, इससे पहले हम क्वेश्चन और इंट्रोगेटिव सेंटेंस बता चुके हैं, लेकिन टोटल क्वेश्चन और ग्यारह होते हैं। इससे पहले हम वीडियो बनाए हैं उसमें बता चुके हैं। अब देखिए यदि क्वेश्चन में कितने, कितना या कौन सा आता है तो इसका अलग नियम है दोस्तों। क्वेश्चन वर्ड प्लस संबंधित नाउन प्लस हैज या है सब्जेक्ट के अनुसार, subject plus been plus V one plus I N G, उसके बाद ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ देखिए एग्जाम्पल में, तुम सुबह से कितना सेब बेच रहे हो, यानी जिसको गिना जा सकता है वहाँ पर how many का प्रयोग करेंगे, जिसको नहीं गिना जा सकता है वहाँ पर how much का प्रयोग करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ देखिए how many इसको गिना जा सकता है सेब को, तो how many Apple, यहाँ पे एप्पल्स हो जाएगा। Have you been selling since morning. अब यहाँ देखिए दूसरा, सीमा दो घंटों से कौन सी छतरी खरीद रही है, तो यहाँ देखिए कौन सी आ गया, तो which umbrella, यानी यह क्या हो गया, संबंधित नाउन हो गया। Has Seema been buying for two hours, यानी इसका हो गया। अब देखिए दोस्तों हु से संबंधित, अब देखिए दोस्तों, यदि वाक्यों के बीच में कौन सा शब्द आता है तो उसका यह रूल है, हु रहेगा तो हैज आप लगा देंगे, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट ही कौन ही सब्जेक्ट का कार्य करता है दोस्तों। तो यहाँ देखिए who has है plus V one plus I N G plus object plus question mark. तो यहाँ देखिए एग्जाम्पल, सुबह से गाना कौन गा रहा है, यानी यहाँ पर सब्जेक्ट का काम कौन ही कर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसका हो जाएगा who has, आप कुछ भी लगा सकते हैं। सिंगिंग, यहाँ पर सिंग है तो यहाँ पर सिंगिंग हो जाएगा, यानी सिंगिंग सॉन्ग सिंस मॉर्निंग। ठीक है दोस्तों, यानी आज हमने प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ा, अफर्मेटिव, निगेटिव और इंटरोगेटिव से संबंधित देखें। उम्मीद करते हैं दोस्तों यह वीडियो हमारा पसंद आया होगा। यदि हमारा वीडियो आप लोग को पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो आपके मोबाइल पर सबसे पहले मिले। जय हिंद।